जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम फिर से लेकर आए हैं आपके लिए MPGK। तो MPGK के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं आपके लिए। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आपके लिए क्या करना है, I A S study trick search करना है और वहां से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर बहुत सारी पीडीएफ फाइल आपके लिए उपलब्ध कराई जाती हैं, स्टडी मटेरियल बहुत सारा आपके लिए वहां पर उपलब्ध कराया जाता है। तो जो भी MP POLICE और MP JAIL PRAHARI परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण यह क्वेश्चन आंसर हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप MP JAIL PRAHARI WhatsApp group से जुड़ना चाहते हैं तो nine zero nine eight six zero nine two nine one इस नंबर पर आप जो है व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें तो आप जो है MP JAIL PRAHARI WhatsApp group की लिंक आपके यहाँ पहुँच जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं ग्रुप को। तो चलिए आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में तीन जनजातियों के लिए विशेष पुलिस भर्ती अभियान चलाया है, इनमें से कौन सी शामिल नहीं है? तो नहीं है बताना है, कौन सी नहीं है बताइए। तो चार विकल्प ही आंसर बनता है अगर आपसे, तो कमेंट में ज़रूर बताएं आप, तो कौन सी नहीं है। तो आपके यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में यानी कि आपका राइट आंसर होगा अगरिया जनजाति। अगरिया जनजाति यह जो है शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि हमारे शहरों का रूपांतरण किसकी पुस्तक है, बताइए। हमारे शहरों का रूपांतरण यह पुस्तक बताना है, यह किसकी है। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर कमेंट में जरूर बताते जाएं। यह पुस्तक किसकी है, हमारे शहरों का रूपांतरण? अनुपम मिश्रा, संजय जोशी, संजय प्रभु या ईश्वर आहलूवालिया। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है ईश्वर आहलूवालिया, आपका जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि देश का छब्बीसवां सैनिक स्कूल कहाँ खोला जा रहा है? देश का बताना है यहाँ पर, देश का छब्बीसवां सैनिक स्कूल कहाँ पर खोला जा रहा है? भोपाल, बैतूल, भिंड या शाजापुर। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर बताएं, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है वह क्या है, वह है भिंड। भिंड आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी। यहाँ पर जो है देश का छब्बीसवां सैनिक स्कूल खोला जा रहा है। अगला क्वेश्चन है कि पुलिस व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए राज्य के पुलिस विभाग ने किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो बताइए वह कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके साथ समझौता किया है।
तो क्वेश्चन नंबर चार का यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह है क्या है? विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में क्या है? एम आई टी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। एम आई टी जो है यूनिवर्सिटी है, इसके साथ समझौता किया है पुलिस ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि राज्य का पहला वन्यजीव जागरूकता केंद्र कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है? छिंदवाड़ा में, वो जो है जबलपुर में, इंदौर में या खमरिया में? चार विकल्प हैं आपके सामने। देश का पहला वन्यजीव जागरूकता केंद्र बताना है, यह कहाँ पर है? तो क्वेश्चन नंबर जो पाँच है इसका जो राइट आंसर होगा वह है विकल्प नंबर सी इंदौर। इंदौर आपका यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। इंदौर में स्थित है जो है पहला वन्यजीव जागरूकता केंद्र। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश के किस जिले में आईबी का ट्रेनिंग सेंटर है? तो कहाँ पर है मध्य प्रदेश का वह कौन सा जिला है? ग्वालियर, शिवपुरी, बैतूल या इंदौर? क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर बताना है। क्या होगा इसका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर छः? तो इसका जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर बी शिवपुरी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर बी आपके यहाँ पर सही आंसर है शिवपुरी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी से रेत खनन पर प्रतिबंध कितने जिलों में लगाया गया है? तो बारह, पंद्रह, सोलह या अठारह। तो कितने जिले हैं जिन पर प्रतिबंध लगाया गया है मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी से रेत खनन के जो है रेत खनन पर प्रतिबंध लगाया है, तो कितने जिलों पर लगाया है? तो आपका राइट आंसर है अठारह। अठारह जिलों पर जो है प्रतिबंध लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि मध्य प्रदेश में डिजिटल डाकिया स्कीम किस शहर में से शुरू की गई? तो यह जो स्कीम है यह किस शहर से शुरू की गई है बताइए? ग्वालियर से, मंडला से, इंदौर से या सीहोर से? क्वेश्चन नंबर आठ का यहाँ पर राइट आंसर बताना है। क्या होगा क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर? तो क्वेश्चन नंबर जो आठ है यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वह क्या है? वह है विकल्प नंबर सी इंदौर आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। इंदौर से जो कौन सी डिजिटल डाकिया स्कीम जो है इंदौर शहर से शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि मध्य प्रदेश में खाद फलिया अनुसंधान केंद्र अमलाह में बनाया जाएगा, यह किस जिले में है? तो अमलाह बताना है, अमलाह किस जिले में है? यहाँ पर क्या बनाया जाएगा? मध्य प्रदेश खाद्य फलियान अनुसंधान केंद्र अमलाह में। तो यह किस जिले में है? रीवा, सागर, सीहोर, मुरैना।
तो आपका राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर नौ का? तो क्वेश्चन नंबर जो नौ है इसका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में क्या है? सीहोर। सीहोर यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में वर्ष 2017 के खजुराहो नृत्य महोत्सव में अतिथि देश कौन सा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर भूटान, अमेरिका, रूस, बांग्लादेश। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर है वह है बांग्लादेश। बांग्लादेश आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। बांग्लादेश 2017 में जो खजुराहो नृत्य महोत्सव हुआ था इसमें जो अतिथि देश था वह बांग्लादेश था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि सार्क देश का दो दिवसीय सम्मेलन इंदौर में हुआ, इसमें कितने देशों ने सम, जो है सम्मेलन में हिस्सा लिया? तो कितने देशों ने इसमें हिस्सा लिया था? पाँच, छः, सात या आठ? तो इसका जो राइट आंसर है वह क्या होगा? वह है क्वेश्चन नंबर विकल्प नंबर ए, ए यानी कि पाँच, पाँच देशों ने जो है भाग लिया था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि इंदौर में हुए उपरोक्त सम्मेलन का विषय क्या था? जलवायु परिवर्तन या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल या रा, राजनीति में महिलाओं की भागीदारी या उपरोक्त सभी। तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर बी। विकल्प नंबर बी में क्या क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है आपका राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश हेमंत गुप्ता पहले किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीश थे? तो बताइए कहाँ पर थे, पहले बताना है। पटना, चंडी चंडीगढ़, बिलासपुर या इलाहाबाद। तो आपका राइट आंसर है पटना। पटना आपका विकल्प नंबर एक जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश किस स्थान से एक दशमलव छः अरब वर्ष पुराने एल्गी के जीवाश्म प्राप्त हुए हैं? हरदा, चित्रकूट, झाबुआ या मंडला। क्वेश्चन नंबर चौदह का यहाँ पर राइट आंसर है चित्रकूट। चित्रकूट आपका जो है विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर होगा चित्रकूट। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन कि किस मेट्रो रेलवे ने रीवा के अल्ट्रा सोलर पावर प्लांट से 24% बिजली खरीदने के लिए समझौता किया है? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह क्या है? लखनऊ, कोलकाता, दिल्ली या जयपुर।
तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर दिल्ली। दिल्ली यानी कि विकल्प नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा दिल्ली। अगला क्वेश्चन है कि सत सतखंडा महल किस जिले में है? सतखंडा महल बताना है। क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर, सतखंडा महल किस जिले में है? तो आपका राइट आंसर होगा यह है दतिया में। कहाँ पर है? दतिया। दतिया है जो यहाँ पर है सतखंडा महल। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश के मोहम्मद समीर दाद किस खेल के खिलाड़ी थे? हॉकी, क्रिकेट, वॉलीबॉल या हैंडबॉल? तो क्या होगा राइट आंसर? मोहम्मद समीर दाद किस खेल के खिलाड़ी थे? यह मध्य प्रदेश के थे। तो आपका राइट आंसर है हॉकी। हॉकी विकल्प नंबर जो ए है यहाँ पर राइट आंसर होगा, हॉकी खेल के जो है खिलाड़ी थे यह। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि भगवान शनि की बहन किस नदी को कहा जाता है? तो बताइए, नर्मदा, ताप्ती, महा माही या जो है यहाँ पर क्षिप्रा। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर? तो राइट आंसर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर बी, ताप्ती आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा ताप्ती। ताप्ती आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो बताइए सरदारपुर जो वन्यजीव अभ्यारण्य है यह मध्य प्रदेश के किस जिले में? Most important question, Ratlam, Dhar, Jhabua या ग्वालियर? तो आपका राइट आंसर होगा धार। धार विकल्प नंबर बी आपके यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा धार। अगला क्वेश्चन है कि डुबरी किस राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम है? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान या माधव राष्ट्रीय उद्यान? तो डुबरी बताना है, डुबरी। तो आपके यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह क्या है? वह है विकल्प नंबर ए, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। विकल्प नंबर एक जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर बीस का। अगला क्वेश्चन है कि घाटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में है? ग्वालियर में, रतलाम में, छिंदवाड़ा में या इनमें से कोई नहीं? तो बताइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर। और इक्कीस का यहाँ पर राइट आंसर होगा कि घाटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो ग्वालियर। ग्वालियर आपका जो विकल्प नंबर ए है ना, यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के कौन से दो पक्षी उनके खतरे में होने के कारण बहुत सुरक्षा में हैं? तो बताइए वह कौन से पक्षी हैं जो खतरे में हैं, खतरे में होने के कारण सुरक्षा में हैं?
तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का वह है विकल्प नंबर ए, सोन और खरमोर। सोन और खरमोर जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश का नहीं है? तो कौन सा नहीं है? चार विकल्प हैं आपके सामने। कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश का नहीं है? तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर ए। विकल्प नंबर ए में आपका जो है राइट आंसर होगा हाड़ौती जो है यह मध्य प्रदेश का क्षेत्र नहीं है। विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला नर्मदा नदी के मार्ग में नहीं है? चार विकल्प है मंडला, देवास, खरगोन, विदिशा। तो कौन सा वह जिला है जो नर्मदा नदी के मार्ग में नहीं है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विदिशा। विदिशा विकल्प नंबर डी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि हिंडोला महल मध्य प्रदेश के किस जिले में है? हिंडोला महल बताना है, धार में, छतरपुर में, अलीराजपुर में या यहाँ पर झाबुआ। झाबुआ है तो कहाँ पर है बताइए। तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर धार। धार आपका विकल्प नंबर जो एक है यहाँ पर राइट आंसर होगा, धार में है। जो हिंडोला महल मध्य प्रदेश के किस जिले में है? धार जिले में। अगला क्वेश्चन है क्या है कि सीआरपीएफ की स्थापना के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा शहर जाना जाता है? भोपाल, रतलाम, शिवपुरी, नीमच। तो सीआरपीएफ, तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? सीआरपीएफ की स्थापना के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा शहर जाना जाता है? तो आपका राइट आंसर है नीमच। नीमच आपका यहाँ पर जो है विकल्प नंबर डी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा नीमच। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि ओपियम एल्केलाइड उद्योग के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? रतलाम, मंदसौर, नीमच या शिवपुरी? ओपियम एल्केलाइड उद्योग के लिए बताना है तो कौन सा जो जिला है वह प्रसिद्ध है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर नीमच। नीमच आपका विकल्प नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बांध बेतवा नदी पर नहीं है? नहीं है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना है। तो कौन सा नहीं है? राजघाट बांध, परीक्षा बांध, माता टीला बांध, बनसागर बांध। क्वेश्चन नंबर 28 का यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह विकल्प नंबर डी बनसागर बांध जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। बनसागर जो बांध है यह कहाँ पर नहीं है? बेतवा नदी पर नहीं है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश में स्थित कितने biosphere reserve UNESCO man of biosphere reserve कार्यक्रम के आधार पर विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल हैं?
तो दो या तीन, चार, पाँच। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर यहाँ पर जो आपका होगा वह है विकल्प नंबर ए। ए में क्या है? दो। दो आपके यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? बताइए क्या है मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी? क्या है? भारतीय पैराडाइज फ्लाई कैचर, मोर, कौआ या इनमें से कोई नहीं। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो तीस है इसका राइट आंसर होगा कि मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है भारतीय पैराडाइज फ्लाई कैचर। हाँ, विकल्प नंबर एक जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, क्या है मध्य प्रदेश का पहला जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? बालाघाट में, शिवपुरी में, डिंडोरी में या ग्वालियर में? तो पहला जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान बताना है तो आपका राइट आंसर होगा कहाँ पर है? डिंडोरी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा थर्टी टू का क्या है राइट आंसर कि यहाँ पर राइट आंसर है तीन तीन सौ आठ लाख हेक्टेयर। विकल्प नंबर सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा मिलान गलत है? तो बताइए कौन सा मिलान गलत है? कर्मा नृत्य गौड़, घूमर नृत्य भील या परगुनी नृत्य बैगा या खदम नृत्य कोरकू। तो यहाँ पर मिलान दिए हैं आपके लिए जो है गलत बताना है कौन सा है। तो तैंतीस क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो राइट आंसर होगा यह कौन सा मिलान गलत है? तो यह है खदम नृत्य कोरकू, यह जो मिलान है यह कैसा है? गलत है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश सरकार की कल्प वृक्ष योजना किससे संबंधित है? रेशम के लिए बेहतर गुणवत्ता कीड़े में प्रजनन, डेयरी और पशुधन का विकास, अनुशासित जाति और जनजाति के बेरोजगार युवाओं को खुद का व्यवसाय शुरू करने के लिए रिक्शा और टेम्पो प्रदान कर किए जान जाते हैं या भूमि खरीदने के लिए दस साल के लिए ब्याज रहित ऋण। तो आपका जो राइट आंसर होगा कि कल्प वृक्ष योजना किससे संबंधित है, तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर ए, यानी कि रेशम के लिए बेहतर गुणवत्ता कीड़े में प्रजनन जो है आपका राइट आंसर होगा। चैलेंज प्रश्न आ गया यहाँ पर, इसका आंसर आपके लिए जो है कमेंट में बताना होता है कि अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं अनुसंधान केंद्र प्रस्तावित है। तो बताइए आप जो है इसका आंसर कमेंट में लिखें कि खमरिया इटारसी या बुधनी या सकलनपुर। आंसर कमेंट में बताना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि इसी प्रकार के और वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप जो है MP JAIL PRAHARI की परीक्षा की जो तैयारी कर रहे हैं और अगर आप MP jail प्रहरी व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, nine zero nine eight six zero nine two nine one इस नंबर पर व्हाट्सएप में मैसेज करना है और यहाँ से आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं MP JAIL PRAHARI के, जहाँ पर बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपके लिए उपलब्ध होता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।